सो हेलो गाइस, तो Internet तो आप सभी यूज़ करते हैं, तो क्या आप जानते हैं कि Dos attack क्या होता है, कैसे काम करता है या फिर इसके क्या फ़ायदे और क्या नुकसान हो सकते हैं? तो आइए इसी के बारे में बात कर लेते हैं। तो दोस्तों Dos, जिसको हम बोलते हैं Denial of service, तो बेसिकली दोस्तों ये एक तरीके का Cyber attacks होता है जो कि किसी सिस्टम, नेटवर्क, वेबसाइट या सर्वर पर किया जाता है। तो जैसे कि हमको पता है कि कोई वेबसाइट है वो किसी सर्वर पर लोड होती है और उस वेबसाइट की भी जो है एक लिमिट होती है कि, कि कितने यूज़र उसको एक बार में विजिट कर सकते हैं या फिर कितना ज़्यादा ट्रैफिक वो सर्वर एक बार में लोड कर सकता है। तो अगर कभी ऐसा होता है कि कई सारे यूज़र एक बार में उस वेबसाइट पर विजिट कर लेते हैं और सर्वर जो है उतना ज़्यादा ट्रैफिक एक बार में लोड नहीं कर पाता, तो इस केस में जो है वेबसाइट काफ़ी ज़्यादा स्लो हो जाती है या फिर क्रैश भी हो जाती है। तो इस केस को ही हम बोलते हैं Denial of service. तो दोस्तों अब बात कर लेते हैं कि Dos attack कौन और कैसे करता है। तो जब हम किसी वेबसाइट को एक्सेस करते हैं तो हम डेटा ले भी रहे होते हैं और डेटा भेज भी रहे होते हैं इनपुट की फॉर्म में। तो अगर कोई एक व्यक्ति किसी गलत इंटेंशन के साथ किसी वेबसाइट को टारगेट करके हज़ारों लोगों के बराबर इनपुट भेजता है उस वेबसाइट में, तो जिससे कि उस वेबसाइट की लिमिट ओवर हो जाती है और सर्वर जो है उतना ज़्यादा डेटा हैंडल नहीं कर पाता और वेबसाइट जो है वो क्रैश हो जाती है। तो इस तरह से जो है Dos attack किया जाता है किसी हैकर के द्वारा, और इस तरीके के जो व्यक्ति होते हैं उसको हम बोलते हैं ब्लैक हैट हैकर। तो दोस्तों इसके बाद आता है DDoS attack, जिसको हम बोलते हैं डिस्ट्रीब्यूटेड Denial of service. तो ये Dos attack का थोड़ा बड़ा रूप होता है। तो इसमें जो है एक सिस्टम या एक Internet कनेक्शन से काम नहीं चलता, बल्कि कई सारे Internet कनेक्शन और कई सारे सिस्टम से इस अटैक को किया जाता है। तो इसमें जो सिस्टम यूज़ होते हैं इनको हम बोलते हैं बॉटनेट। तो इसमें जो है Dos attack के मुकाबले काफ़ी ज़्यादा नुकसान हो सकता है। सो I hope दोस्तों आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो से जुड़ा कोई भी सवाल या फिर सुझाव हो तो नीचे कमेंट करके जरूर बताना। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को Like भी कर देना, Share भी कर देना। चैनल पर नए हो तो यार चैनल को Subscribe करके उस बेल आइकन के नोटिफिकेशन को ऑल पे सेट कर देना। तो यही था इस वाली वीडियो के लिए।